नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Vikas Pandey और आप सभी को imperial ART में तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये है CorelDRAW के badge का क्लास और आज के क्लास में money back selling badge को बनाना सीखेंगे। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करेंगे। इस थंबनेल को साइड कर लेंगे, टूलबार में जाएंगे, रेक्टेंगल टूल लेंगे, कंट्रोल और शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए एक स्क्वायर का शेप ड्रॉ करेंगे। शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए अंदर की ओर ड्रैग करेंगे, राइट क्लिक कर देंगे, एक डुप्लीकेट हो जाएगा स्क्वायर। और फर्स्ट स्क्वायर को लेंगे दोस्तों और एनवलप टूल में जाना है हमें और इस पॉइंट को नीचे की ओर लाएंगे, बट दोस्तों इसे अंडू कर लेते हैं। सिंगल आर्च मोड को हमें सेलेक्ट करना है। इस मिड पॉइंट में इसे ज्वाइन करेंगे। ये देखिए, इस पॉइंट को इस मिड पॉइंट में ज्वाइन करना है और इस स्क्वायर को निकाल कर डिलीट कर देंगे। ये शेप रेडी हो गया है। विंडो में जाएंगे, डॉकर्स में जाएंगे, कॉर्नर में जाना है हमें, फिलेट को चूज करना है, फोर एम एम रेडियस रहेगा और इसे अप्लाई कर देंगे। कुछ इस तरीके का राउंड सा शेप इसमें इफेक्ट आ जाएगा। शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए अंदर की ओर लेंगे, राइट क्लिक कर देंगे। ये देखिए, और इसके आउटलाइन विड्थ को फोर पॉइंट में ले लेते हैं। आउटलाइन पेन में जाएंगे, behind fill scale with object कर देंगे। कलर को जो है यहाँ पे डार्क पर्पल कलर हमें चूज करना है और इसे ओके कर देंगे। और यहाँ पे लाइट पर्पल कलर को फिल कर लेंगे। एडिट फील में जाएंगे, फाउंटेन फील में अब जाना है हमें और डार्क वाले पर्पल को नीचे की ओर रखेंगे और ऊपर में वाइट वाला पोर्शन को रखेंगे, रोटेट कर लेंगे और ओके कर देंगे। सेम प्रोसेस ऊपर वाले शेप में भी हमें करना है। लाइट पर्पल कलर से फिल कर लेंगे, एडिट फील में जाएंगे, फाउंटेन फील में जाएंगे, यहाँ पे इसे रोटेट करेंगे, डार्क वाला पोर्शन नीचे होगा और लाइट वाले पोर्शन को ऊपर रखेंगे और ओके कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, कुछ इस तरीके का इसमें इफ़ेक्ट आ गया है। इसके आउटलाइन को 8 पॉइंट में हम रख लेते हैं, थोड़ा मोटा आई होना चाहिए दोस्तों, तो ये परफेक्ट है। और ऊपर वाले के आउटलाइन को हम नन कर देंगे और इसे सेलेक्ट कर यहाँ पे साइड में प्लेस कर देते हैं। एक 2 पॉइंट लाइन से एक लाइन ड्रॉ करेंगे कुछ इस तरीके से। एक लाइन को हमने ड्रॉ कर लिया है। इसकी आउटलाइन पेन से ये देखिए, इसके मोटाई को 4 पॉइंट में ले लेते हैं और एक रेक्टेंगल ड्रॉ करेंगे। यहाँ पे डार्क पर्पल कलर हमें चूज़ करना है। ये देखिए, यहाँ से चूज़ करेंगे, इसको क्लिक करे रहेंगे और कुछ इस तरीके का आ जाएगा। और इसमें हमें डार्क कलर को चूज़ करना है। ये देखिए, हमने डार्क कलर को चूज़ कर लिया है और इसे डिलीट कर देंगे। यहाँ पे आउटलाइन पेन में जाना है, behind fill scale with object कर देंगे। यहाँ से हमें इसे चूज़ कर लेना है कलर को आई ड्रॉपर टूल से, और ये इस कलर इस लाइन में आ जाएगा। कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए यहाँ ले आएंगे इसे और राइट क्लिक कर देंगे, डुप्लीकेट हो जाएगा। अब हमें ब्लेंड में जाना है, ये ब्लेंड लिया, लिया है हमने और इसे इस यहाँ से इस लाइन से ज्वाइन कर देंगे। कुछ इस तरीके का इफेक्ट इसमें आ जाएगा। और ये ब्लेंड ऑब्जेक्ट से हमें इसके इसे थोड़ा बढ़ा देना है, 50 तक हम ले लेते हैं दोस्तों, और ग्रुप कर लेंगे। कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए इसे यहाँ लाएंगे और राइट क्लिक कर देंगे, डुप्लीकेट हो जाएगा। अब पावर क्लिप इनसाइड करना है, ये पावर क्लिप इनसाइड हमने इसमें कर लिया है और आउटर वाले शेप में भी हम कर देंगे। ये देखिए, पावर क्लिप इनसाइड यहाँ भी कर देंगे। कुछ इस तरीके का इफ़ेक्ट इसमें आ जाएगा और ये इफ़ेक्ट आ गया है। इसे अब सेंटर में ले आते हैं। अब इसमें हमें टेक्स्ट लिखना है, ग्रुप कर लेंगे।
money back लिखेंगे। इसे सेलेक्ट करेंगे, हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट में जाएंगे और सेंटर में, ये देखिए सेंटर कर लेंगे। इसके टेक्स्ट को जो है स्टेंसिल रेगुलर नॉर्मल टेक्स्ट जो होता है दोस्तों उसे ले लेंगे और ये जो है शेप ये इसमें परफेक्ट हो रहा है, ये देखिए। और इसे थोड़ा शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए बड़ा कर लेंगे ये, और इसे रोटेट कर देना है। डबल क्लिक कर यहाँ पे रोटेट का हैंडल आ जाता है और इसे रोटेट कर लेंगे और इसे यहाँ पे हम प्लेस कर लेते हैं, सेंटर में प्लेस कर लेंगे। डबल क्लिक कर थोड़ा सा और रोटेट कर लेते हैं। ये रोटेट हो गया है। अब इसमें इसके कलर को हम चेंज करेंगे दोस्तों, तो वाइट कलर ले लेते हैं। ये कलर इसमें अच्छा लग रहा है। अब एक स्टार ड्रॉ करना है हमें। स्टार टूल से यहाँ पे देखिए शेप टूल में जाएंगे और इसे अंदर की ओर लेंगे, एक स्टार ड्रॉ हो जाएगा। स्टार ड्रॉ हो गया है। इसे यहाँ पे प्लेस करेंगे, ये देखिए कुछ इस तरीके से, और शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए थोड़ा छोटा कर लेंगे। यहाँ पे हमने प्लेस कर दिया है। वाइट कलर से फिल करेंगे, आउटलाइन को रिमूव कर देंगे। कंट्रोल की को देखिए ऐसे ही पकड़कर यहाँ पे लाना है और राइट क्लिक कर देंगे। फिर से एक बार ट्राई करेंगे, ये देखिए यहाँ पे लाएंगे और राइट क्लिक कर देंगे। सेम यहाँ पे इसे भी यहाँ तक लाना है और राइट क्लिक कर देंगे, डुप्लीकेट हो जाएगा। और अब टू पॉइंट लाइन लेते हैं और एक लाइन दे ले लेते हैं कुछ इस तरीके से, और देखेंगे कि ये परफेक्ट लाइन में आ रहा है या नहीं। ये देखिए इसे इस लाइन से ज्वाइन कर लेंगे। यहाँ पे इसे भी इस लाइन से यहाँ पे नीचे में ज्वाइन करते हैं, ये कुछ इस तरीके से, और इसे भी इस लाइन से हम ज्वाइन कर लेंगे। थोड़ा सा ऊपर करने की ज़रूरत है, ऊपर करेंगे।
ये यहाँ पे और ये परफेक्ट हो गया है। अब लाइन को हमें बाहर निकाल लेना है। इस लाइन को हम बाहर की ओर ले जाएंगे और डिलीट कर देंगे। इसे सेलेक्ट कर लेंगे, ग्रुप कर लेते हैं। ये रेडी हो गया है। शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए थोड़ा छोटा कर लेंगे। ये छोटा भी हमने कर लिया है। इसे साइड कर लेते हैं। बैकग्राउंड को सेंटर में ले आएंगे। इस badge को अब यहाँ पे प्लेस करना है दोस्तों, और शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए थोड़ा छोटा करेंगे। ये हमने इसे सेट कर लिया है। अच्छे से सेट कर लें। इसे सेंटर में प्लेस करना है। ये अच्छे से यहाँ पे सेंटर में प्लेस कर दिया है हमने। तो दोस्तों ये था आज का क्लास, और दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की क्लास आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक करें, share करें, सब्सक्राइब करें और किसी भी तरह के प्रश्न के लिए comment section में ज़रूर लिखें, मैं उसका उत्तर ज़रूर दूंगा। हम अगले क्लास में बहुत जल्द मिलेंगे एक और नए badge के साथ। Thanks for watching.